मैं Amit Sharma आपके अपने यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत करता हूं। आज मैं आप लोगों के साथ में कुछ चीज़ें शेयर करूंगा जिसके लिए मैं आपका एक से दो मिनट का समय लूंगा। उसके बाद में हम Amit Sharma स्पेशल में कुछ बेहतरीन कंसेप्ट पढ़ेंगे जिसके माध्यम से आप किसी भी क्वेश्चन को ईजिली सॉल्व कर सकते हैं। उसमें मैं आपकी कैलकुलेशन आसान बनाऊंगा। तो जो चीज़ें मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं उसमें मैं सबसे पहले आपसे ये कहना चाहूँगा, आप सभी लोग जानते हैं कि कॉम्पिटिशन जो है वो दिन पर दिन बढ़ता जा रहा है। विद्यार्थियों के बीच में बहुत ज़्यादा कॉम्पिटिशन हो रहा है और उसका लेवल धीरे धीरे करके बढ़ता जा रहा है, कट ऑफ बढ़ती जा रही है। अब जो विद्यार्थी मेहनती होता है वो उस कंपटीशन को ईजिली टैकल कर लेता है, संभाल लेता है। एक और कंपटीशन बढ़ रहा है आजकल, और वो है टीचर्स के बीच में। टीचर्स अपने आप को बेहतर साबित करने की कोशिश में एक से एक टफ क्वेश्चन करा रहे हैं। कोई एक टीचर टफ क्वेश्चन कराता है, दूसरा टीचर उससे भी टफ कराता है, तीसरा उससे भी टफ कराता है। और इसमें सबसे ज़्यादा लॉस किसका जा रहा है? बच्चे का। क्योंकि वो बच्चा कभी जीडी की तैयारी करने निकला था, कांस्टेबल की, ग्रुप डी की, रेलवे की, एनटीपीसी की, और वो धीरे धीरे करके करके कैट के क्वेश्चन को अपनी स्क्रीन पर देख रहा होता है और फिर बाद में अपने आप से क्वेश्चन पूछता है कि क्या मेरा सिलेक्शन हो जाएगा। सो प्लीज़, ये मेरा कंसर्न है, आप लोग बिल्कुल भी भ्रमित ना हो, आप बिल्कुल फोकस्ड होकर अपने एग्जाम से ओरिएंटेड तैयारी करें, चाहे आपकी वो तैयारी जीडी से रिलेटेड हो, ग्रुप डी से, एनटीपीसी से, सीपीओ से, सीजीएल से, कुछ भी हो आपका टारगेट, बट टारगेट ओरिएंटेड तैयारी करें। ऐसा नहीं कि जीडी की तैयारी करें, कैट के क्वेश्चनों को करा रहा है कोई टीचर आपको, वो आपका लॉस है, बहुत बड़ा लॉस है। ज्ञान अर्जन करने में बुराई नहीं है, लेकिन पथ से हटने में बहुत बुराई है। आप अपने पथ से हट गए तो आपका सिलेक्शन रुकेगा। तो और एक और चीज़ बताना चाहूँगा कि कुछ टीचर एक ही कोर्स स्टार्ट करते हैं, उसी में जीडी का पढ़ा रहे हैं, NTPC, group D, CGL, CAT, CPO, bank PO, सब। प्लीज़ रिक्वेस्ट है मेरी, आप अपने एग्जाम का लेवल देखिए और उसके अकॉर्डिंग तैयारी कीजिए, ठीक है। अभी स्टार्ट करते हैं हम आज के कंसेप्ट, देखते हैं कुछ बेहतरीन क्वेश्चंस। आज का पहला क्वेश्चन ये है। इस क्वेश्चन को देखने के बाद आपको लगेगा कि यार आज पता नहीं सर ने क्या स्टार्ट कर दिया, ये तो बहुत ही ईजी है यार, हम इसे तो ईजीली कर लेते हैं। मैं आपको इसमें वो क्वेश्चन दिखाऊंगा जिनमें आपको ये कंसेप्ट इतनी जल्दी नहीं कर पाएंगे। मुझे पता है ये बहुत ईजी क्वेश्चन है, इसे आप, मैंने ये स्क्रीन पर लाया होगा और आपने हो सकता है कि 30 सेकंड के अंदर, 20 सेकंड के अंदर इसे सॉल्व कर दिया होगा। मैं आपको पहले जनरल कंसेप्ट बताऊंगा, फिर आपको मैं Amit Sharma स्पेशल बताऊंगा, उसमें बहुत बेहतरीन कंसेप्ट क्लियर करने वाला हूं। मैं आपको बॉल पेन की जरूरत नहीं पड़ने दूंगा। तो प्लीज आप इस क्वेश्चन को ईजी देख के और ऐसे छोड़ के आगे मत बढ़ना। मैं इसमें जो सिखाना चाह रहा हूं उसे जरूर सीखना, उससे आपके टफ क्वेश्चन और सीधे टिक हो जाएंगे, ठीक है। स्टार्ट करते हैं पहले जनरल कंसेप्ट और उसके बाद में Amit Sharma स्पेशल, ठीक है। देखिए इस प्रकार के क्वेश्चन जब भी होते हैं, क्वेश्चन है क्या ये देख लेते हैं। कुछ को, जो स्टूडेंट उनकी शिकायत थी कि क्वेश्चन नहीं दिख रहा, क्वेश्चन देख सकते हैं आप आसानी से यहाँ पॉज करके। आप देखिए क्वेश्चन ये कह रहा है कि ए किसी कार्य को 20 दिनों में जबकि बी उस कार्य को 30 दिनों में करता है, तो ए और बी मिलकर उस कार्य को कितने समय में करेंगे। बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, मुझे पता है आपको, बहुत ईजी क्वेश्चन है, बट फिर भी हम यहाँ कंसेप्ट बनाएंगे। देखो इस प्रकार के क्वेश्चंस के लिए हम लिखेंगे ए और बी को। ए किसी कार्य को 20 दिन में और बी उस कार्य को 30 दिनों में करता है। तो सबसे पहले तो हमें कार्य को डिफाइन करना पड़ेगा, बताना पड़ेगा कार्य है कितना। और सभी स्टूडेंट जानते हैं, मुझे पता है, सबको पता है ये कंसेप्ट कि क्या करा जाता है। इसके बाद में एलसीएम, इससे कुल कार्य आता है। 20 और 30 का एलसीएम जो आएगा वो क्या आएगा भैया, 60। और ये जो 60 है ये किसको डिफाइन करेगा, टोटल वर्क। ये टोटल वर्क को बताएगा, ठीक है। अब यहां पे आपको टोटल वर्क पता चल गया कि ये टोटल वर्क 60 है, मतलब 60 ईंटों को लगाने का कार्य मिला। 20 से डिवाइड किया, यहां पे क्या आ गया 3, 30 से डिवाइड किया, यहां क्या आ गया 2। और ये है क्या भैया, इनकी क्षमता, एफिशिएंसी, ताकत, इनकी क्षमता है ये, इसकी क्षमता 3 है, इसकी क्षमता 2 है। अब इस प्रकार के क्वेश्चनों को इस तरीके से करते हैं कि ए और बी जब दोनों मिलकर करेंगे तो काम कितना करना है, 60। और 60 ईंटों को यदि दोनों मिलकर लगाने लगें तो 3 और 2 5, 5 ईंट पर डे के हिसाब से लगाएंगे वो। और इस प्रकार से कुल कितना समय लगेगा उन्हें, 12 दिन। और मुझे पता है ये आराम से आप सभी ने सॉल्व कर दिया था और इसी पैटर्न पे किया था, ठीक है। अब आते हैं Amit Sharma स्पेशल पर। आप बिल्कुल फोकस्ड होकर समझना, बहुत बेहतरीन क्वेश्चन कराने वाला हूं। आगे क्वेश्चंस में आपको बहुत दिक्कत होने वाली है यदि आप यहाँ नहीं समझेंगे। किसी भी कंसेप्ट को समझने के लिए क्वेश्चन यदि इजी है तो वो कंसेप्ट इजीली समझ में आ जाएगा, फिर उसे टफ क्वेश्चन पे अप्लाई कर दीजिए। देखिए भाई, मैं आपको Amit Sharma स्पेशल में ये बताना चाहता हूँ कि आप यहाँ ऑप्शन का इस्तेमाल करें। कैसे करेंगे, आप ये सोचिए कि यदि कोई एक व्यक्ति किसी कार्य को 10 दिनों में करता है, मैंने कहा एक व्यक्ति है किसी कार्य को 10 दिनों में करता है, यदि मैं उतनी ही क्षमता के, उतनी ही ताकत के दो व्यक्तियों को उस कार्य पर लगा दूं तो ये 10 दिन का काम कितने दिन में खत्म हो जाएगा? बड़ी ऑब्वियस सी बात है भैया, 5 दिन में समाप्त हो जाएगा। व्यक्ति दो गुने हो गए तो कार्य के दिन आधे हो जाएंगे। मैं कहूं यदि कोई एक व्यक्ति किसी कार्य को 20 दिनों में कर रहा था भाई, यदि दो व्यक्ति लगा दूं इतनी ही क्षमता के, क्षमता समान हो, ध्यान से समझना आप, तो उसे उन लोगों को दिन कितने लगेंगे, 10। मैं कहूं यदि एक व्यक्ति किसी कार्य को 50 दिनों में करता है, यदि मैंने दो व्यक्ति उतनी ही क्षमता के लगा दूं तो इसको करने में दो व्यक्ति कितना समय लेंगे, 25। इसका मतलब यह हुआ कार्य कितना भी हो, यदि समान क्षमता के दो व्यक्ति हो जाते हैं तो समय आधा हो जाता है। और ये बेसिक कंसेप्ट है, बस मैं इसका इस्तेमाल करा लूंगा आपसे बहुत बेहतरीन तरीके से, ठीक है, उसे यहाँ अप्लाई करवा लूंगा। देखिए अब इसमें Amit Sharma स्पेशल थोड़ा सा लगाते हैं।
देखो भाई, यहाँ हम देख पा रहे हैं कि ए और बी, मैं मार्कर सिर्फ इसलिए चला रहा हूं ताकि आपकी अंडरस्टैंडिंग क्लियर हो जाए, आगे थोड़ा सा दिक्कत रहेगी मार्कर चलाने में मुझे। ए और बी दो व्यक्ति हैं, ठीक है। ए 20 दिन में, बी 30 दिनों में करता है, ठीक है। अब इन दोनों के बीच में एक डील हुई, दोनों उस काम को करना चालू कर दिए। तो ए, आपको यहां से एक चीज तो समझ में आ रही होगी कि ए 20 दिनों में, बी 30 दिनों में, तो ताकत किसकी ज्यादा होगी भैया बताइए आप, क्षमता किसकी ज्यादा होगी? जो कम दिनों में कर देगा। इसका बेहतरीन एग्जाम्पल ये भी है भाई, मैं कहूं आपसे दौड़ने में कौन ज्यादा सबसे अच्छा है, जो भैया कम समय में दौड़ को समाप्त कर दे वो दौड़ने में सबसे अच्छा है। ताकत में कौन ज्यादा होगा? जो सबसे कम समय में कार्य को समाप्त कर दे। कम समय में कौन कर रहा है? ए। तो ये तो कंफर्म है भैया कि जो ए है उसकी जो एफिशिएंसी है, देखते ही बता दी हमने यहीं से ही, एफिशिएंसी मतलब मैं हिंदी में कह सकता हूं ताकत, वो ज्यादा है किसके? एफिशिएंसी ऑफ बी, यानी बी की ताकत से। मुझे उम्मीद है कि आपको ये बात समझ में आ रही होगी, बिल्कुल सिंपल लैंग्वेज में बता रहा हूं, ठीक है। ये चीज तो समझ में आ गई। अब हम यहां देखते हैं कि ए और बी ने जब वो कार्य करना स्टार्ट किया होगा तो ए बी से कहेगा, भाई एक चीज बताओ यार, मैं 20 दिनों में कर रहा हूं, तुम 30 दिनों में, यार तुम तो बड़े आलसी हो, यदि तुम मेरे बराबर ऊर्जावान होते तो हम इस कार्य को जल्दी निपटा सकते थे। बी ने बोला मतलब क्या कहना चाह रहे हो भाई आप? ए बोला मैं 20 दिनों में कर रहा हूं और यदि तुम भी मेरे ही बराबर ताकत रखते 20 दिनों में कर पाते तो हम दोनों मिलकर, मैं भी 20 दिन में और तुम भी 20 दिन में, दोनों मिलकर काम को 10 दिन में निपटा देते। मुझे उम्मीद है कि ये वाली बात आपको समझ में आ रही होगी अब आराम से। यदि दोनों ही व्यक्ति ए के बराबर ताकतवर होते, ए के अकॉर्डिंग चलें, ए यदि बी को अपने जैसा बना ले तो कार्य मात्र और मात्र कितने समय में समाप्त हो जाएगा भैया? बिल्कुल स्पष्ट है, 10 दिनों में समाप्त हो जाएगा। अब दूसरी तरफ बी बोला कि भाई जल्दी कार्य को निपटाने में कुछ नहीं रखा, थोड़ा सा डिले करो, तुम मेरी तरह रहो, थोड़ा रेस्ट करो और कार्य को मेरे तरीके से समाप्त करो। बोले उससे क्या होगा? बोले मैं 30 दिनों में करता हूं, तुम भी 30 दिनों में करो, और दोनों मिलकर यदि कार्य करने लगे तो कार्य कितने समय में समाप्त हो जाएगा? बोला यार 15 दिनों में हो जाएगा। तो यदि बी उसे अपनी तरह बना ले, किसको? ए को, तो कार्य कितने समय में समाप्त होने वाला भी है यहां से? बड़ा स्पष्ट है, यदि बी उसे अपनी तरह बना लेगा तो यहां पे जो कार्य है वो 15 दिनों में समाप्त हो जाएगा भाई, स्पष्ट है ये तो यहां से। अब हुआ क्या कि जो ए है वो यदि बी को अपनी जैसा बना ले तो 10 दिन में समाप्त हो रहा है, यदि बी ए को अपने जैसा बना ले तो 15 दिन में। इसका मतलब ये हुआ कि ना तो बी ए जैसा बन सकता है और ना ही ए बी जैसा बन सकता है। तो कार्य ना तो 10 दिनों में ही समाप्त होगा और ना ही 15 दिनों में समाप्त होगा। जल्दी से जल्दी करते तो भी 10 लगते और लेट से लेट करेंगे तो भी 15। इसका मतलब ये हुआ कि कार्य इस समय के बीच में ही कहीं समाप्त होगा। आंसर जो होगा वो आपका 10 से 15 के बीच में आने वाला है। ये एसएससी परीक्षा में दो बार पूछा गया प्रश्न है, ये ऑप्शन आपको सेम मिलेंगे, आप किरण की बुक वगैरह खोल के देख लेना, ठीक है। इसका मतलब आंसर 10 और 15 के बीच में आने वाला है। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा कि भैया 10 और 15 के बीच में, क्या ये 10 और 15 के बीच में? नहीं भाई, ये तो 10 ही है, ये संभव नहीं है। मैंने बोला है 10 और 15 के बीच में आएगा आंसर, तो ये तो संभव नहीं है। 10 और 15 के बीच में चाहिए, 15 नहीं, ये भी नहीं संभव। ये संभव है, ये तो बिल्कुल ही नहीं संभव।
लेकिन आपको अभी कॉन्फिडेंस इस बात को लेकर नहीं आया होगा कि ये रेंज ज़्यादा आ रही है। यदि आप थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे तो रेंज कम हो सकती है। समझते हैं और एक बेहतरीन सी चीज़ इसमें निकाल के लाते हैं कि देखो भाई, ये एक मान के चलो आप एक गेम चल रहा है जिसमें ए चाह रहा है कि कोई काम दस दिन में हो जाए और बी चाह रहा है कि वो काम पंद्रह दिन में हो जाए। ए इधर खींच रहा है, बी इधर खींच रहा है। यदि दोनों की ताकत समान रही होती तो आपको रस्साकसी का खेल पता है अच्छे से, तो यदि ताकत समान नहीं होती तो बीचों बीच आंसर आ जाता, और दोनों के बीच में देखोगे मिड वैल्यू, दोनों को जोड़ के आधा कर दो, बारह दशमलव पाँच आना चाहिए था। ताकत बराबर रहती तब। लेकिन एक चीज तो स्पष्ट है, ताकत है किसकी ज्यादा भाई, ए की, क्योंकि ए कम दिनों में समाप्त कर रहा है, देखते ही पता चल जाएगा ए की ताकत ज्यादा है। इसका मतलब ये होगा कि ए ही इधर खींच ले जाएगा। जब ए इधर खींच ले जाएगा तो आंसर किससे छोटा हो जाएगा, बारह दशमलव पाँच। इसका मतलब मेन आंसर जो होगा वो दस और बारह दशमलव पाँच के बीच में होगा। और देखिए एक ही ऑप्शन है, मैंने उस रेंज को और छोटा कर दिया है। ये Amit Sharma स्पेशल है, बेहतरीन लगेगा आपको, मुझे उम्मीद है। ठीक है, आपको अब थोड़ा सा इसे समराइज कर देते हैं, शॉर्ट में बता देता हूं। आपको जब भी दो व्यक्ति मिलेंगे, आप पहले व्यक्ति के समय को आधा कर दें, दूसरे व्यक्ति के समय को आधा कर दें, ठीक है, तो रेंज आ गई दस और पंद्रह। अब भी आप दोनों की मिड वैल्यू निकाल लें तो जो भी आंसर होगा वो छोटे वाले मान और मध्य मान के बीच में होगा। बीच का मतलब ये ना दस काउंट होगा ना बारह दशमलव पांच, इनके बीच में ही होगा, ये कंफर्म है। ठीक है, स्टार्ट करते हैं अगला क्वेश्चन। देखिए आपको पक्का समझ में आएगा, नहीं समझ में आए वीडियो को दोबारा देखना, मैं बार बार कह रहा हूं तो मेरे को व्यू नहीं बढ़ाने, मैं आपके कंसेप्ट को क्लियर करना चाह रहा हूं। ठीक है, देखते हैं अगला क्वेश्चन। देखिए क्वेश्चन, ए किसी कार्य को बाईस दिनों में जबकि बी उस कार्य को तीस दिनों में कर सकता है, तो दोनों मिलकर उस कार्य को कितने समय में करेंगे? अब भाई साहब देखो, यहां से स्पष्ट है कि ए को जो लगने वाला समय है वो कितना है, ए को जो समय लगेगा, ए जो चाहेगा वो बाईस दिन के अकॉर्डिंग यदि चाहेगा तो बाईस का आधा कर दो, कितने में करवाना चाहेगा उस कार्य को, ग्यारह में। बी यदि चाहेगा तो तीस दिन का आधा कर दो, बी क्या चाहेगा कि कार्य कितने दिन तक खिंच जाए, पंद्रह तक, तो आंसर दस और ग्यारह और पंद्रह के बीच में आएगा। अब आपको मिड वैल्यू और निकाल दो तो और बेहतरीन रेंज हो जाएगी उसकी, क्योंकि आपने देखा ग्यारह और पंद्रह के बीच में आएगा। क्या ये ग्यारह और पंद्रह के बीच में है? है बिल्कुल। क्या ये ग्यारह और पंद्रह के बीच में है? नहीं जी, ये ग्यारह और पंद्रह के बीच में नहीं है, बल्कि ये तो पूरा पंद्रह ही है, बीच में होना चाहिए आंसर। क्या ये ग्यारह और पंद्रह के बीच में? नहीं, ये भी पॉसिबल नहीं है। इन दोनों में अभी भी हम फंसे हुए हैं, ये दोनों ग्यारह और पंद्रह के बीच में। अब सेकंड लेवल लगा दीजिए आप, इसकी मिड वैल्यू निकालिए, क्योंकि मैंने आपको बताया था जो आंसर होता है वो छोटे वाले मान और मिड वैल्यू के बीच में होता है। देखिए ग्यारह और पंद्रह, इन दोनों की मिड वैल्यू निकाल दीजिए। मिड वैल्यू क्या आएगी इसकी, आप समझ पा रहे होंगे, पंद्रह ग्यारह छब्बीस तेरह आ चुकी है। तो आंसर जो होगा वो ग्यारह से तो बड़ा और तेरह से छोटा होगा।
और देखिए क्या ये तेरह से छोटा है, ग्यारह और तेरह की रेंज में है? नहीं, तो ये भी पॉसिबल नहीं है। So what will be the final answer? बारह सही नौ बटे तीन। बड़े मान को आधा कीजिए, छोटे मान को आधा कीजिए, दोनों के दिनों को आधा कीजिए और सिर्फ ये देखिए कि उस रेंज में कौन दिखाई दे रहा है और वो आंसर टिक कर दीजिए। आगे बढ़ते हैं। ए और बी किसी कार्य को, ए और बी किसी कार्य को अट्ठावन और बासठ दिनों में कर सकते हैं, दोनों मिलकर इस कार्य को कितने समय में समाप्त करेंगे? देखो बेहतरीन क्वेश्चन हो गया। यदि आप यहाँ एलसीएम लेने बैठ गए ना तो एक बार करके देख लेना, मिनिमम एक मिनट से आएगा मिनिमम। और यदि आपने अमित शर्मा कंसेप्ट लगाया तो इसे चुटकियों में उड़ाएंगे। देखिए कैसे, ए क्या चाहेगा, अट्ठावन दिन है तो उसके आधे दिन कर दीजिए, यानी कितना आएगा भैया यहाँ पर यदि हम करेंगे तो यहाँ आएगा उनतीस ए के अकॉर्डिंग। यदि बी के अकॉर्डिंग चला जाए तो आंसर जो जाएगा वो कहां तक जा सकता है, किसका आधा करना है, बासठ का, इकतीस। अब आपको रेंज देखें, इस रेंज को और अच्छा कर लें। इस रेंज को यदि हम अच्छा करेंगे तो उस केस में हम देखेंगे कि आंसर दोनों की मिड वैल्यू निकाल लें पहले, दोनों की मिड वैल्यू क्या आ रही है तीस, दोनों को जोड़ के आधा कर दो तो आंसर जो भी होगा वो उनतीस से बड़ा और तीस से छोटा होगा। आंसर जो भी होगा वो उनतीस से तो बड़ा होगा और तीस से छोटा होगा। उनतीस से बड़ा और तीस से छोटा, क्या ये उनतीस से बड़ा और तीस से छोटा है? नहीं। क्या ये उनतीस से बड़ा है? नहीं। क्या ये उनतीस से बड़ा है? है, लेकिन तीस से छोटा है? नहीं। क्या ये उनतीस से बड़ा और तीस से छोटा है? यस, यही है। And it will be the final answer. बिल्कुल क्लोज। आपको ए के समय को आधा करना है, बी के समय को आधा करना है, मिड वैल्यू निकालनी है और आंसर हमेशा छोटे वाले मान और मध्य मान के बीच में होगा। खत्म कंसेप्ट। देखते हैं अगला क्वेश्चन। आप देख पा रहे होंगे अच्छा क्वेश्चन है ये। ये देखिए, ये बेहतरीन क्वेश्चन है। इसमें आप एक बार एलसीएम निकालिए, मजा आ जाएगा आपको। देखिए, राम और श्याम किसी कार्य को क्रम से छियासी एवं अठहत्तर दिनों में कर सकते हैं, दोनों मिलकर इस कार्य को कितने समय में समाप्त करेंगे? कुछ नहीं, अमित शर्मा कंसेप्ट लगाइए। अमित शर्मा कंसेप्ट यदि आप इसमें लगाएंगे तो इसमें क्या होने वाला है कि ए क्या चाहेगा कि राम जो है, राम राम और श्याम दो लोग हैं, ठीक है, तो राम जो है छियासी दिन है, छियासी दिन का आधा कर दो तो राम की इच्छा ये रहेगी कि तैंतालीस दिनों में काम समाप्त हो जाए। श्याम अठहत्तर दिनों में कर रहा है तो श्याम चाहेगा कि दोनों श्याम की तरह काम करें और अठहत्तर का आधा क्या हो जाएगा, उनतालीस दिनों में कार्य समाप्त हो जाए। लेकिन ये दोनों अपने अपने हिसाब से चलेंगे और मैंने बताया था आंसर जो होता है वो छोटे वाले मान और मध्य मान के बीच में होता है। मध्य मान निकाल लीजिए, उनतालीस चालीस का मध्य मान क्या होता है भैया, इकतालीस, या तो जोड़ के आधा कर दो या फिर दोनों का अंतर कितना है चार, चार का आधा दो, तो छोटी वाली वैल्यू में या तो उसे जोड़ दो या बड़ी वैल्यू में उसे घटा दो। आपको थोड़ा सा कंफ्यूजन इसलिए हो सकता है कि मैंने यहाँ छोटी वैल्यू और इधर बड़ी वैल्यू लिखी है, तो एज सच कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप चाहो तो राम को इधर लिख दो, कोई इशू नहीं है ऐसा।
अब जो आंस मध्यमान कैसे निकालते हैं, दोनों को जोड़ के आधा कर दो या तो, या फिर दो को दोनों का अंतर कितना है चार, चार का आधा क्या होता है दो, या तो उसे छोटे मान में जोड़ दो या बड़े मान में से घटा दो। उनतालीस में दो जोड़ोगे इकतालीस, तो इनका जो मध्यमान आने वाला है वो कितना है इकतालीस। तो आंसर जो भी होगा वो उनतालीस से बड़ा और इकतालीस से छोटा होगा, ये कंफर्म है। देखिए क्या ये पॉसिबल है, क्या ये इकतालीस से छोटा है, बताइए। नहीं, खत्म। क्या ये इकतालीस से छोटा है? नहीं, ये तो इकतालीस ही है, छोटा चाहिए उससे। क्या इकतालीस से छोटा है? यस। उनतालीस से बड़ा है? यस। ये रेंज अभी है, देखते हैं आगे। क्या ये उनतालीस से छोटा, उनतालीस से बड़ा और इकतालीस से छोटा है? नहीं, पॉसिबल नहीं है। And it will be the final answer. आप देख पा रहे हैं क्वेश्चन इजीली हो रहे हैं। बस आप दोनों मानों को आधा आधा कीजिए, मध्यमान निकालिए, आंसर हमेशा छोटे मान मध्यमान के बीच में होगा। इसे देखिए, ये कई एग्जामों में पूछा गया क्वेश्चन है, इतनी इन लोकेशंस पे आया हुआ है ग्रुप डी में, ठीक है। हम देखते हैं इस क्वेश्चन को कैसे करना है। छह महिलाएं मिलकर किसी कार्य को कितने समय में कर रही हैं भैया? दस दिनों में, जबकि दस बच्चे मिलकर इस कार्य को पंद्रह दिनों में समाप्त कर सकते हैं। छह महिलाएं और दस बच्चे मिलकर इसको कितने में? कोई भी वैल्यू चेंज नहीं, सेम वैल्यू जैसे एग्जाम आएंगे वही है। आप ध्यान दें इसमें, आपको कुछ नहीं करना। आप ये बताइए जो ये छह महिलाएं ना, यदि आप इसे डिटेल पैटर्न में करेंगे ना बहुत ज़्यादा हो जाएगा ये बड़ा। आप सिर्फ इसे नॉर्मल तरीके से कीजिए। छह महिलाएं उसे ए मान लो और दस बच्चे जो हैं इन्हें बी मान लो। यदि हम छह महिलाएं हैं उनको कितना समय लग रहा है दस, तो हमने माना ए है वो, क्यों? क्योंकि यहाँ भी छह महिलाएं और दस बच्चे ही दे रखे हैं, तो ए और बी मान लो। ए किसी काम को दस दिन में और बी दस बच्चों को बी मान लिया, बी किसी काम को पंद्रह दिन में करता है, तो दोनों मिलकर उसे कितने दिन में, क्यों? क्योंकि यहाँ छह महिलाएं और दस बच्चे ही दे रखे हैं अभी भी। तो हमने देखा यदि छह महिलाओं को ए माने तो दस दिन के आधे कितने हो जाएंगे भाई, यहां पे देखें पांच, उधर पंद्रह दिन के आधे कितने हो जाएंगे सेवन पॉइंट फाइव। दोनों का मध्यमान निकालना है, दोनों के अंतर को आधा करके या तो इसमें जोड़ दो या इससे घटा दो, या फिर दोनों को जोड़ के दो से भाग दे दो। हमने देखा 2.5 आएगा तो 1.25 यानी 6.25 आएगा भाई। अपनी अपनी कैलकुलेशन ये तो जितनी फास्ट हो। अब हमको ये पता चल गया कि आंसर जो होता है वो छोटे वाले मान और मध्य मान के बीच में होता है, इससे बड़ा और इससे छोटा रहेगा, पांच से बड़ा और 6.25 से छोटा। क्या ये पॉसिबल है? क्या ये पहला वाला ऑप्शन पॉसिबल है? नहीं। क्या ये पॉसिबल है पाँच से बड़ा और 6.25 से छोटा? नहीं। क्या ये पॉसिबल है पाँच से तो बड़ा है लेकिन ये 6.25 से भी बड़ा है? ये भी संभव नहीं है, क्योंकि ये रेंज चाहिए हमें, पाँच से बड़ा और 6.25 से छोटा। सीधे टिक। भाई साहब बॉल पेन चलाने की कोई जरूरत नहीं पड़ेगी यदि आप देखोगे तो, ठीक है। अगला क्वेश्चन, इस वाले क्वेश्चन को अच्छे से देख लीजिए।
और प्लीज मेरी रिक्वेस्ट है कि आप कमेंट बॉक्स में मेरे को इसका आंसर दें। आप सिर्फ इसमें से option A B C D इस तरीके से आंसर देंगे, ए बी सी डी, जो भी आपको सही लगे वो आंसर देंगे, बिना बॉल पेन चलाए देख के इसे आंसर दें, और जिसके आंसर सही होंगे उसके कमेंट को मैं लाइक करूंगा। ठीक है, ये आपको कमेंट बॉक्स में आंसर देना है। और ये वाला क्वेश्चन देखिए, बेहतरीन क्वेश्चन है, देखिए इसे एक बार पढ़ लेना आराम से। यदि आपको लगता है आप इस क्वेश्चन को इजीली कर देंगे तो ठीक है, बहुत अच्छी बात है। नहीं कर पाते हैं तो आप हमारी नेक्स्ट वीडियो देखिए, उसमें हम आपको Amit Sharma स्पेशल में इसे चुटकियों में करना सिखाएंगे। जय हिंद और जय भारत।